Good morning students and welcome to BVN e-learning class. Students, हम अपने question paper को आगे सॉल्व करते हैं। देखिए, आज हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आता है हमारा वाक्यांश के लिए एक शब्द, कि हमें वाक्य दिया हुआ है उसके लिए हमें एक शब्द का प्रयोग करना है। देखिए, जो चारों ओर से जल से घिरा हो उसको क्या कहते हैं बच्चों हम? टापू। जो सब कुछ जो सब कुछ खाता हो सर्वाहारी। तो यहीं पर देखो आ जाता है कि जो शाक सब्जी खाता हो वो होता है शाकाहारी, जो मांस खाता हो मांसाहारी। तो पूछा गया जो सब कुछ खाता हो तो मीन्स सर्वाहारी। उसके बाद आया पर्यायवाची शब्द, और हमें इंडिकेट कर दिया है दो दो पर्यायवाची की हमें एक शब्द के दो दो पर्यायवाची लिखने हैं, एक नहीं लिखना, दो, उसके जैसे दो। तो हमें पता होना चाहिए पहले तो पर्यायवाची शब्द होते क्या हैं, जो समान अर्थ बताते हैं। तो देखिए उपवन का क्या बनेगा, बाग, बगीचा, उद्यान। धनी, धनवान, रईस, अमीर। सांप, सर्प, भुजंग, नाग। देखिए जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, सॉल्व ही देख लेते हैं हम, तो हमें ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं रहती कि अगर हमने कुछ भी ऊपर नीचे लिख दिया हो पेपर में तो हमें यहाँ से पता चल जाएगा। इस तरीके से पर्यायवाची शब्द हो गए। अब उसके बाद है हमारा लिंग बदलो। आपको पता है लिंग बदलो कि अगर पुरुष है तो स्त्री में परिवर्तित करना है, स्त्री है तो पुरुष में करना है। नर को नारी लिखो या स्त्री, छात्रा छात्र, जैसे शिष्य शिष्या होता है वैसे ही पत्नी पति, अभिनेता अभिनेत्री। इस तरीके से मैंने आपको लिंग बदलने के नियम भी लिखवाए थे, आप उन्हें भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा विलोम शब्द। आपका पेपर बहुत ही आसान आया था। तो देखिए विलोम शब्द में लाभ, हानि, नगर, गांव, बंद, खुला, भाग्य, दुर्भाग्य। हम बच्चों भाग्य का अभाग्य भी लिख सकते हैं। उसके बाद वाक्य बनाओ। तो हमने आपको बताया था कि जो हमारे पास शब्द होता है उस शब्द का प्रयोग करके हमें वाक्य बनाना होता है। चाहे हम वाक्य साधारण बनाएं, प्रश्नवाचक बनाएँ। वो हमारे ऊपर निर्भर करता है कि हमें वाक्य किस तरीके का बनाना है। लेकिन बच्चों, वाक्य हमारा प्रॉपर होना चाहिए, मीन्स उस उस वाक्य का एक उचित अर्थ होना चाहिए। ये नहीं है कि हम उल्टा सीधा लिख दें तो वो हमारा वाक्य नहीं माना जाता। तो हमें सही वाक्य बनाना आना चाहिए। और ज़रूरी नहीं है जो मैंने स्क्रीन पर लिखा हुआ हो, लिखा हुआ है वही वाक्य हम बनाएं। हम कोई भी वाक्य बना सकते हैं, परंतु हमें जो शब्द दिया है उसका प्रयोग हमें करना होता है। जैसे मैंने लिखा है मुहूर्त, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए मुहूर्त निकलवाया जाता है। पर उपदेश, पर उपदेश कुशल बहुतेरे, इसी तरीके से आपने बनाने हैं। अब है आपका उपसर्ग। हमने आपको बताया था कि उपसर्ग किसी शब्द के कहाँ लगते हैं बच्चों, आगे। तो हमें दिया था कि अनुशब्द का प्रयोग करके हमें नए शब्द बनाने हैं। तो देखिए आगे लगेगा उपसर्ग, तो अनुसार, अनुभव, अनुकूल, अनुमान, इस तरीके से हमें ये करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट विशेषण शब्द कि हमें वाक्य वाक्य दिए गए हैं और हमें उन वाक्यों में से विशेषण शब्द को रेखांकित करना है, मीन्स अंडरलाइन करना है। और जब हमें ये पता है कि विशेषण क्या होता है, कि जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताता है। तो देखिए यहाँ पर श्याम वाक्य दिया है, श्याम बहुत समझदार था। तो यहाँ पर श्याम क्या है, संज्ञा। तो श्याम की विशेषता क्या है, समझदार। तो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए, वो विशेषण है, तो समझदार आ गया यहाँ पर। यदि चावल अच्छा है तो हम खरीद लेंगे, तो यहाँ पर विशेषण क्या है, चावल। इस तरीके से ये हो गए विशेषण रेखांकित। उसके बाद है वर्ण विच्छेद। हमने आपको वर्ण विच्छेद सिखाए थे, तो हम सभी वर्णों को अलग-अलग करके लिखते हैं कि जो हमारे पास शब्द होता है उसके सभी वर्णों को अलग-अलग लिखना, वो क्या होता है, वर्ण विच्छेद। तो यहाँ पर हमें अध्यापक दिया है, तो ए क्या है, स्वर, स्वर तो अलग नहीं होगा, और यहाँ पर ध वो क्या है, आधा। तो जब आधा वर्ण होता है उसके नीचे हम किसका प्रयोग करते हैं, हलंत का। तो या प क, कि हमें पता है कि जो हमारे सभी व्यंजन हैं वो हमारे स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। तो वर्ण विच्छेद का मतलब क्या होता है कि जो शब्द है उस शब्द में से हमें वर्णों को अलग करना होता है, और हमें पता होता है कि वर्ण है जो स्वर तो अपने आप बोलते हैं, लेकिन जो व्यंजन होते हैं वो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। तो हम जो व्यंजन है या जो वर्ण जिसके साथ मात्रा का प्रयोग हो रहा है, या तो हम मात्रा को अलग करेंगे या फिर हम व्यंजन को अलग करेंगे। उसके बाद रक्षक, तो हमें यहाँ पर देखना चाहिए कि यहाँ पर अक्षय संयुक्त व्यंजन का प्रयोग हो रहा है, जो कि आपको बताया गया है कि संयुक्त व्यंजन दो या दो से अधिक वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं। तो अक्षय का उच्चारण किससे हो रहा है, आदि के, आदिशय और ऐसे। तो देखिए र क शक, ये अक्षय वाला हो गया और ये क हो गया। इस तरीके से हमें इनका वर्ण विच्छेद करना था।
नेक्स्ट है आपका, यहाँ पर दिया है हमें विशेषण शब्द रेखांकित, किसने किसको कहा। तो हमें यहाँ पर वाक्य दिया है तो हमें पढ़कर देखना है कि किसने किसको कहा। मंत्री जी हाथी कैसा रहेगा, तो महाराज ने मंत्री से कहा, बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूँगा। तो कौन कहता है? डाकू खड़क सिंह बाबा भारती से कहता है। उसके बाद है वचन बदलो। हमें पता है कि अगर एक वस्तु है तो हम उसे अनेक वस्तु में परिवर्तित करेंगे और अनेक वस्तुएँ तो हम उसे एक वस्तु में परिवर्तित करेंगे। और हमें कुछ नियम भी बताए गए थे कि ए है तो उसको किसमें परिवर्तित करेंगे, आ है तो किसमें करेंगे, ई है तो किसमें जाएगा, इया है तो किसमें जाएगा, वो भी आपको पढ़ लेने हैं। पूर्वज एक वचन, पूर्वजों बहुवचन, दृष्टियां बहुवचन, दृष्टि, उपदेश एक वचन, उपदेशों बहुवचन, चीज एक वचन, चीजों बहुवचन। उसके बाद बच्चों हमें दिए गए थे पत्र। हमारे दो पत्र आए थे, दोनों में से हमें कोई एक पत्र करना था जिसमें जुर्माना माफी के लिए प्रार्थना पत्र और अपने बड़े भाई की शादी हेतु प्रार्थना पत्र था। और हमें पता है कि जो हम पत्र लिखते हैं उनका जो लिखने का तरीका होता है वो एक तरफ ही होता है, कि वो हमें एक तरफ से ही लिखने होते हैं। तो देखिए जैसे हम ये करते हैं अपने बड़े भाई की शादी हेतु, तो देखिए वैसे तो सभी पत्र एक जैसे ही होते हैं, सिर्फ उनका क्या बदलता है, उनका विषय बदलता है। कि स्टार्टिंग में देखिए, सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, बाल विद्या निकेतन वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय खाम्बी पलवल। तो यहाँ पर पूर्ण विराम से कंप्लीट हो गया। उसके बाद विषय, भाई की शादी हेतु प्रार्थना पत्र, महोदय जी सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय की पांचवी एक कक्षा की छात्रा हूँ, या फिर जो लड़के हैं वो लिखेंगे छात्र हूँ। दिनांक, जो भी दिनांक आप लिखना चाहें, को मेरे बड़े भाई की शादी है या थी, या सॉरी है ही थी तो पास उसमें चला जाएगा। मैं और छोटी बहन होने के कारण मेरा उस शादी में उपस्थित रहना बहुत ज़रूरी है, जिस कारण से मैं दो दिन विद्यालय में उपस्थित नहीं हो पाऊंगी। इसलिए मैं आपसे विनम्र प्रार्थना करती हूँ कि आप मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करें। तो देखिए अपने भाई की शादी में जा रही हैं तो उन्होंने अपना सारा कारण दे दिया है, जिस वजह से वो छुट्टियां मांग रही हैं, जिस वजह से वो अवकाश पर रहेगी। मैं आपकी बहुत आभारी रहूंगी। आपकी आज्ञाकारिणी आज्ञाकारिणी लिखो या फिर आज्ञाकारी लिखो, दोनों ठीक है। शिष्या, ध्यान रखें, लड़के शिष्य, लड़कियाँ शिष्या, नाम, कक्षा, अनुक्रमांक, उसके बाद आप दिनांक डाल दें। तो देखिए, सबसे जो महत्वपूर्ण चीज होती है पत्र में वो होती है बेटा कॉमा और पूर्ण विराम लगाना। अगर हम पत्र में उचित कॉमा और पूर्ण विराम का प्रयोग नहीं करते तो हमारे नंबर कट जाते हैं। इसलिए हमें पत्र में उचित जो विराम चिन्ह है उनका प्रयोग करना ज़रूरी है और हमें पता होना चाहिए कि हम पत्र को किस किस तरह से लिखेंगे। कि, कि हमने आपको बताया था कि पत्र को तीन भाग में हम डिवाइड करके रखते हैं। एक जो शुरुआत होती है कि जिसमें हम जो जिसको वो पत्र लिखते हैं, दूसरा जो पत्र का विषय होता है, तीसरा जो पत्र लिखने वाला है वो अपना नाम पता डाल देता है। इस तरीके से तीन भाग में हमारा पत्र कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद बच्चों हमें यहाँ पर जुर्माना माफी हेतु दिया गया है। बस बच्चों आप आपको इसमें क्या परिवर्तित करना है, सिर्फ जो हमारा विषय है कि जुर्माना माफी हेतु है कि जुर्माना हमारी अध्यापिका ने हम पर किस वजह से लगाया है, तो उस चीज को हमें लिखना है। तो देखिए, छात्रा हूँ, यहाँ तक तो सभी पत्र सेम रहते हैं। उसके बाद देखिए आप पर जुर्माना किस वजह से लगा है, तो यहाँ पर आपने कारण दिया है कि दिनांक जो भी आप लिखना चाहें को मेरी हिंदी की अध्यापिका ने एक परीक्षा ली थी, बुखार आने की वजह से उस दिन मैं विद्यालय आने में असमर्थ थी। मेरी अध्यापिका ने कक्षा में उपस्थित न होने के कारण मुझ पर पचास रुपये का जुर्माना लगा दिया है। देखिए कई बार क्या होता है, जो आपकी कक्षा की अध्यापक है वो आपसे कहती हैं कि मैं आपका टेस्ट लूँगी और आप अगर अनुपस्थित हो गए तो मैं आप पर जुर्माना लगा दूँगी या फिर आपको किसी भी तरीके का दंड दे सकती हूँ। तो देखिए अब उनको क्या पता आप बीमार हैं या किस वजह से आप नहीं आए, जब तक आप अपनी जो लीव है, जो पत्र उन तक नहीं पहुंचाएँगे तो वो तो आप पर जुर्माना चार्ज करेगी और वो जुर्माना, वो दंड है, वो किसी भी रूप में लगा सकती है। तो यहाँ पर उन्होंने जुर्माना किस रूप में लगाया, पचास रुपये के रूप में। अब आगे थोड़ा सा आप अपने बारे में बताएँगे, आप किस तरीके के बच्चे हैं। मैं एक अच्छी विद्यार्थी हूँ और ये यहाँ पर पूर्ण विराम नहीं आएगा, और सदैव अपनी कक्षा में प्रथम श्रेणी प्राप्त करती हूँ। देखिए प्रथम श्रेणी मीन्स प्रथम स्थान प्राप्त करती हूँ, इसलिए मैं आपसे विनम्र प्रार्थना करती हूँ कि आप मेरे जुर्माने को माफ करें, मैं आपकी बहुत आभारी रहूंगी। आपकी आज्ञाकारिणी शिष्या, नाम, कक्षा, अनुक्रमांक। इस तरीके से आपका जो पत्र है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको जो भी पत्र सही तरीके से आता था वो पत्र आपने अपने पेपर में करना था।
लेकिन बार बार मैं आपको बता रही हूँ, आपको विराम चिन्हों का विशेष ध्यान रखना होता है। जब आप पत्र लिख रहे होते हैं या प्रस्ताव लिख रहे होते हैं या आप कहानी लिख रहे होते हैं, विशेष तौर पर आपको पत्र लिखते समय विराम चिन्हों का ध्यान रखना होता है। तो बच्चों, आगे हमारे पेपर में सॉल्व करने के लिए कहानी और हमारे प्रस्ताव रह जाते हैं, तो उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Okay, bye and take care.